दिल दिल से वो मिला दे हर चेहरा वो खिला दे रुत लाए आज खुशियों की। मेरे तुम्हारे सबके लिए हैप्पी Diwali, सारे सितारे उसके दिए हैप्पी Diwali. मेरे तुम्हारे सबके लिए हैप्पी Diwali, सारे सितारे उसके लिए हैप्पी Diwali.
Hi friends, welcome to our channel. My name is Rakesh. Wish you all a very happy and a safe Diwali. We are so blessed to be a part of such a rich culture, and today we will explain you how Diwali helps us in our child's development. I would like to add a disclaimer here. This video does not promote or in favor of any specific festival, caste, religion or culture. This is just an example to understand there are so many religions and such rich cultures across the globe, and we should be taking learnings from these rich cultures to make a better future and to build a smarter next generation. When we make our kids learn from these different cultures, we are actually building a sense of respect in them for all. आज के वीडियो के सारे Activity डेमोन्स्ट्रेशन में हमें हेल्प करेंगे my daughter Stuti, who is 2.7 years old, and my wife Leena, who helps capture these beautiful moments, editing and training our daughter. Before you move ahead, if you're new to this channel, please subscribe and hit the bell icon to get the notifications of our upcoming videos, and to watch our previous videos, please check the links in the description box. Now let's go and watch the video, and we will explain you how you can involve your child in Diwali activities or maybe any other festival activities, and you can also utilize this vacation time what they are having right now, and that will help in your child's development. Diwali cleaning. आप सोचोगे कि साफ सफाई करने में ऐसा क्या स्पेशल है, पर आप जब खुद अपना घर और गाड़ी साफ करते हैं, सबसे पहले तो ये सबसे अच्छी एक्सरसाइज है और इससे लव, केयर, बॉन्डिंग और इमोशनल कनेक्शन बढ़ता है। कोई भी चीज़ यूज़ करने में और उसे संभालने में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। संभालना मतलब लव, केयर, बॉन्डिंग, अटैचमेंट। और जब आप कोई चीज़ संभालते हैं तो उस चीज़ के लिए आपकी respect ऑटोमेटिकली बनती है, और आज के ज़माने में respect इस वर्ड की बहुत ज़रूरत है। स्तुति ने हमें हमारी कार वॉश करते वक्त देखा तो हमने उसे कहा कि तुम भी तुम्हारी कार वॉश करो, और नोटिस करिए कि वॉशिंग करते वक्त हमने उसे कपड़ा निचोड़ने बताया, मतलब स्क्वीज करने बताया। इससे उसकी फिस्ट ग्रिप इंप्रूवमेंट हो रही है। और अब रोज जब हम उसे नहाने लेके जाते हैं तो she says, mama car now now, मतलब हम कार को भी नहलाए। इससे sense of cleanliness, love and affection and maintenance develop हो रही है।
Diwali craft making. एक festival हमें बहुत सी चीज़ें देती और सिखाती है। दिया, कंदिल, तोरण, कितनी चीज़ें हैं बनाने के लिए। और festivals के दौरान आपके सराउंडिंग्स की जगमगाहट भी आपको और आपके बच्चों को मोटिवेट करती है। बच्चों को बताएं कैसे सभी लोगों ने घर में, घर के बाहर दिए, कंदिल, लाइट्स लगाए हैं। तभी उनको बोलो चलो हम ये सब खुद बनाते हैं। उनके चेहरे पे वो एक्साइटमेंट नोटिस करिए। हमने दिया making as an example लिया है। पेपर प्लेट पे दिया शेप के कटआउट्स बना ले और बच्चों को बोलो कि कॉटन या ब्रश से उसे कलर करिए एंड then sketch pen से उसके ऊपर अच्छी सी डिज़ाइन बना लो। बनाने के बाद उनको बोलो कि ये मम्मा का दिया, ये बेबी का दिया। ये Activity आपके बच्चे की imagination power and creativity boost करेगी। और जब वो खुद दिए बनाएंगे तो उसके पीछे की एफर्ट्स उन्हें पता होगी और उस दिए के लिए उनकी वैल्यू होगी। ये क्यों इम्पोर्टेंट है? आपने अक्सर नोटिस किया होगा कि आपके आस पड़ोस के बच्चे आपकी रंगोली और दिया खराब करके जाते हैं। हमें अपने बच्चों को ऐसी अग्रेसिव एंड डिस्ट्रक्टिव मेंटालिटी से बचाना है। Rangoli making. Rangoli बनाते वक्त आप बच्चों को आपके साथ बिठाएं और उन्हें सिर्फ देखने दीजिए। डेफिनेटली वो शांत बैठेंगे नहीं, उनको कलर्स के साथ खेलना होगा। आप उनको एक प्लेट और नोजल वाली बॉटल में रंगोली भर के दे दो और बच्चों को बोलो कि आपको सिर्फ देखे और कॉपी करें। आपको पेशेंस रखना होगा और उन्हें जो चाहे वो कलर्स के साथ करने दीजिए। बिल्कुल एक्सपेक्ट मत करिए कि वो एक परफेक्ट डिज़ाइन बनाएंगे। जो भी बनाएंगे उसे अप्रिशिएट और मोटिवेट करो। हमने जैसे प्रैक्टिस से सीखा है, हमारे बच्चे भी उसी तरह प्रैक्टिस से सीखेंगे। सिर्फ आपको ये याद रखना है कि प्रैक्टिस और पेशेंस की बहुत ज़रूरत है। आप उनको स्टिकर्स भी दे सकते हैं। ये काफ़ी अफोर्डेबल है और काफ़ी आसानी से मार्केट में अवेलेबल है। उनको कलर सीक्वेंस के हिसाब से डिज़ाइन बनाने बोलिए, जैसे कि एक रेड स्टिकर के बाद येलो, येलो के बाद रेड, रेड के बाद yellow and so on and so forth. इस Activity से बच्चा सीक्वेंसिंग भी सीख रहा है और कलर कॉम्बिनेशंस भी समझ रहा है। इससे उनकी creativity बूस्ट हो रही है और इन सारे एक्टिविटीज से बच्चों की fine motor skills, hand and eye coordinations and creativity भी बूस्ट हो रही है। Diwali फराळ making.
आज के ज़माने में हम सब बहुत बिजी हो चुके हैं और फराळ बनाने का बिल्कुल वक्त नहीं है, तो हम सबसे बेस्ट ऑप्शन क्या चूज़ करते हैं कि मार्केट से रेडीमेड खरीद लाओ। पर इस सारी भागा दौड़ी में हम अपना culture पीछे छोड़ रहे हैं। हम अपने पुराने गोल्डन डेज भूल रहे हैं जब हमारे पेरेंट्स सारी चीज़ें मज़े से खुद बनाते थे। हम अक्सर बोलते हैं कि काश हम फिर से बच्चे बन जाएं, हमें फिर से वो बचपन के दिन जीने हैं। आप ज़रा खुद से पूछिए कि हम अपने बच्चों को ऐसे सुनहरे ब्यूटीफुल मोमेंट्स दे रहे हैं। हमें अपना culture, अपना बेसिक्स याद रखना है और हमारे festivals हमें ऐसी बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ दे रहे हैं। अब आप सोचोगे कैसे और कौन सी एक्टिविटीज़। हमने दो एग्जाम्पल्स लिए हैं, making shankarpali and making laddu. Shankarpali, I don't have to actually say the procedure of how the shankarpali is made, but we need to realize that जब वो बच्चे बेलन चलाते हैं तो बच्चों की आर्म्स, पाम एंड फिंगर की मसल्स में एक्यूरेसी बन रही है। And the same goes for making laddu. Ingredients mix करते वक्त उनकी टच सेंसेस डेवलप हो रही है। लड्डू को हथेली से राउंड शेप देते वक्त हार्ड और सॉफ्ट चीज़ों को कितनी डेलिकेटनेस से हैंडल करना है, ये एक्यूरेसी भी उनमें डेवलप हो रही है। Diwali पोस्टर मेकिंग, बच्चों के साथ पोस्टर्स बनाइए, like greeting cards, happy Diwali के पोस्टर्स, से नो टू क्रैकर्स के पोस्टर्स। अगर आपका बच्चा तीन साल या कम उम्र का है तो आप सोचोगे कि मेरे बच्चे को क्या समझने वाला है, वो तो अभी वर्ड्स भी नहीं बोल पा रहा है। पर आपको ये समझना होगा कि ये एक रिवर्स लर्निंग का तरीका है। रिवर्स लर्निंग एक बड़ा कॉन्सेप्ट है और उस पर मैं एक ज़रूर एक वीडियो बनाऊंगा। पर अभी के लिए आपको ये समझना है कि पोस्टर मेकिंग जैसी बड़ी Activity में drawing, words, greetings, colours, shapes जैसी चीज़ें भी इन्वॉल्व है। That helps your child learn new words, learn drawing, learn shapes, learn colours. आप ये बिल्कुल एक्सपेक्ट मत करिए कि एक पोस्टर बनाने के बाद आपका बच्चा इमीडिएटली सब कुछ बोलने लग जाएगा। आपको ये समझना होगा कि आपका बच्चा अभी नई चीज़ें एक्सप्लोर कर रहा है, डिस्कवर कर रहा है, और आप जितनी चीज़ें उनको दोगे, जितना मटेरियल उनको सिखाओगे, वो उतने ही जल्दी सीखेंगे। आपको बस ये बात ध्यान में रखनी है कि लर्निंग्स की सप्लाई कभी बंद ना हो। फन विद क्रैकर्स गन, बच्चों को पटाखे वाली गन दो, उसमें रोल कैप्स नहीं डालें और उनके साथ शूटिंग वाला गेम खेलें। पेरेंट्स को भी ये गेम खेलना है और शूटिंग के साउंड्स करने हैं और कंटिन्यूस बात करनी है। जब बच्चे वो साउंड्स, वर्ड्स आपके पीछे रिपीट करेंगे, उनकी स्पीच इंप्रूव होगी। गन को एक हाथ से या दो हाथ से पकड़ना और ट्रिगर बार-बार दबाना, इससे उनकी रिस्ट और फिंगर मसल स्ट्रेंथन हो रही है।
Diwali story telling. बच्चों को Diwali की या जो भी festival है उसकी स्टोरीज बताइए। ये festival क्यों मनाया जाता है ये स्टोरीज बताइए। Even in this activity you will think what is my child going to understand from this stories. मेरे बच्चों को ये स्टोरी से क्या समझ में आएगा, वो तो अभी बोल भी नहीं पा रहा है। पर आपको ये समझना होगा कि जितना आप उनको स्टोरीज समझाओगे, जितना आप उनके साथ बात करोगे, जितना वो एक्सप्लोर करने उनको ज़्यादा मटेरियल मिलेगा, उनकी लर्निंग स्पीड उतनी ही ज़्यादा होगी। उनको एज ग्रुप के हिसाब से स्टोरीज बताइए, जैसे कि 2 minute story, a 5 minute story, a 10 minute story as per the age groups. Stories जैसे कि बुराई पर अच्छाई की जीत, stories of harvesting, how Lord Rama अपने फैमिली को कितना प्यार करते हैं। Let's build that sense of respect in our kids for everyone's culture. Sharing is caring. Sharing stuff is a great activity. घर में जो चीज़ें आप यूज़ नहीं करते वो चीज़ें आप ज़रूरतमंदों के साथ शेयर कर सकते हैं और इस Activity में आपके बच्चों को इन्वॉल्व करिए। It helps your child to develop the sense of giving. Sharing is good, lessens the greediness and helping others की क्वालिटी उनमें डेवलप होती है। And it's definitely a noble social cause. Let's not forget our basics. We all love going back to our childhood to have fun, so why not create one for our child? These are just examples. You can use your creativity and make every moment a fun-filled and a learning experience for your child. It was a great pleasure sharing this video with you. If you really like the concept, do like, share, subscribe and comment below. Thank you for watching. Take care.